Royal Challenger Bangalore versus Punjab Kings के बीच खेला गया ipl 2023 का मैच नंबर 27 और इस रोमांचक मुकाबले में विराट कोहली ने अपनी कप्तानी में 24 रन से आरसीबी को जीत दिलाई और इससे पॉइंट्स टेबल में बहुत बड़ा डिफरेंस आता नजर आया। जी आप भी सुनकर चौंक गए होंगे, क्या सचमुच विराट कोहली ने कप्तानी करी? तो जी आप सभी को बता दें, विराट कोहली एक बार फिर से अपनी कप्तानी वाले फॉर्म में वापस आ चुके हैं और विराट कोहली का ये फॉर्म देखकर हर कोई दंग है। जिस तरीके से विराट कोहली ने कप्तानी करी इस मुकाबले में एक सौ चौहत्तर रन एक छोटा टारगेट था मोहाली के मैदान पर, क्योंकि 180 190 आराम से चेज हो जाते हैं आईपीएल में, हमने देखा है, लेकिन 174 को डिफेंड किया। सिराज की शानदार गेंदबाजी रही, लेकिन एक बात यह भी देखने को मिलती है, जब कप्तानी कोहली करते हैं तो हर्षल पटेल और सिराज ये दो गेंदबाज बहुत चमकते नजर आ रहे हैं और वही हमें देखने को भी मिला। हर्षल पटेल और सिराज ने ऐसी सदी गेंदबाजी करी जो शायद इनका बेस्ट फिगर निकलकर सामने आया गेंदबाजी का। लेकिन जिस तरीके से ये मुकाबला जीतती नजर आई रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की team, orange cap, purple cap और साथ ही साथ पॉइंट्स टेबल, ये तीनों ही तरफ बहुत बड़ा बदलाव होता नजर आया है यहां पर कहीं ना कहीं इस टीम के नजरिए से। जी आप सभी को सारी जानकारी दे क्या कुछ मैदान पर घटा, आखिर क्यों कप्तानी करनी पड़ी विराट कोहली को। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पा सकें। तो आरसीबी वर्सेस पीबीकेएस के बीच ये मुकाबला खेला गया मोहाली के मैदान पर। पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन IS Bindra का ये मैदान था, जहां पर टॉस जीतकर पंजाब किंग्स ने पहले गेंदबाजी करने का निर्णय किया। पंजाब किंग्स की प्लेइंग 11 थी अथर्वा तेड़े, मैथ्यू शॉर्ट, हरप्रीत सिंह और साथ ही साथ Liam Livingstone, Sam Curran, Jitesh Sharma, Shahrukh Khan, Harpreet Brar, Nathan Ellis, Rahul Chahar, Arshdeep Singh, ये एक शानदार खिलाड़ी थे। और वहीं पंजाब किंग्स ने अपने इंपैक्ट प्लेयर के रूप में लाए थे प्रभ सिमरन सिंह को। तो वहीं आरसीबी की सबसे खास बात यह रही कि प्लेइंग 11 का हिस्सा थे फैफ डुप्लेसिस, लेकिन विराट कोहली के कप्तानी का जिम्मा सौंपा गया क्योंकि फैफ डुप्लेसिस इंजरी का सामना थोड़ा बहुत करते नजर आए थे, लेकिन एज अ बैट्समैन नजर आए मैदान पर, क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर का जब ऑप्शन यहां पर खुला हुआ है तो उस इंपैक्ट प्लेयर के ऑप्शन को आजमाते नजर आए फैफ डुप्लेसिस और वो बहुत शानदार रहा क्योंकि विराट कोहली ने कप्तानी कर ली, फैफ डुप्लेसिस ने अच्छी बल्लेबाजी कर ली। तो प्लेइंग 11 थी विराट, फैफ, महिपाल लोमरोर, Glenn Maxwell, Shahbaz Ahmed, Dinesh Karthik, Wanindu Hasaranga, Shreyas Prabhudessai, Harshal Patel, Wayne Parnell, Mohammed Siraj. अभी तक देखा जाए तो दिनेश कार्तिक के बल्ले से फिनिशर वाला अवतार देखने को नहीं मिला है, तो हो सकता है कि इनकी जगह कोई और भी यहां पर खिलाड़ी आता नजर आए। लेकिन विराट कोहली कप्तानी करी, विजय कुमार वैशाख को मिला इंपैक्ट प्लेयर के रूप में मौका। तो मोहाली का यह मैदान था जहां पर पहले बल्लेबाजी करने उतरी आरसीबी की टीम, क्योंकि टॉस हार चुकी थी। पहले बल्लेबाजी करते हुए आरसीबी ने 174 रन 4 विकेट के नुकसान पर बनाए। 4 विकेट वो भी लास्ट में जाकर गिरी, वरना तो शुरुआत ऐसी रही थी कि सत्रह सोलह ओवर तक तो कोई विकेट ही नहीं गिरा था। सत्रहवें ओवर की पहली गेंद और दूसरी गेंद पर विराट कोहली और मैक्सवेल आउट होते नजर आए हरप्रीत बरार के ओवर में। हरप्रीत बरार ने विराट कोहली को जब चलता किया तब तक विराट कोहली ने अपना काम कर दिया था। बहुत कम स्ट्राइक रेट से रन बनाए, लेकिन सैंतालीस गेंदों में उनसठ रन की पारी, पांच चौके एक छक्कों की बदौलत 125 का इस बीच उनका स्ट्राइक रेट था। तो ऐसे देखने को मिला। हरप्रीत बरार ने विकेट लिया, कैच पकड़े जितेश शर्मा ने। फैफ डुप्लेसिस के साथ मिलकर करीब एक सौ सैंतीस रन की पार्टनरशिप करी, लेकिन उसकी अगली गेंद पर हरप्रीत बरार मैक्सवेल को भी चलता कर देते हैं, क्योंकि अथर्वा तेड़े यहां पर कैच थमाकर वापस चले जाते हैं। तो इस अंदाज में यहां पर बड़ा नुकसान होता नजर आ। लेकिन मैक्सवेल की बात करें तो मैक्सवेल पहली गेंद पर आउट हुए गोल्डन डक पर, लेकिन फैफ डुप्लेसिस ने अपना काम किया। छप्पन गेंद में चौरासी रन, पांच चौके पांच छक्कों की बदौलत मारा। एक सौ पचास का इस बीच इनका स्ट्राइक रेट था। नैथन एलिस ने इनका विकेट लिया, कैच पकड़ी सैम करन ने, लेकिन तब तक ये खिलाड़ी अपना काम कर चुके थे, शतक मार सकते थे, लेकिन टीम का रन रेट गिरता देख इन्होंने चौके छक्के मारने की सोची, लेकिन कैच थमा बैठे बाउंड्री पर सैम करन को। इसके बाद कोई बल्लेबाज ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाया। जो फिनिश की उम्मीद थी कि दस पंद्रह रन और बन सकते थे, एक सौ नब्बे का टारगेट हो सकता था जैसे शुरुआत मिली थी, क्योंकि जब आपके सोलह ओवर तक एक सौ सैंतीस रन और दस विकेट आपके हाथ में बची चौबीस गेंद में, आप ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाने की ओर देखते हैं, लेकिन वो रन नहीं बन पाए। दिनेश कार्तिक पांच गेंद में सिर्फ सात रन बनाए, लोमरोर ने नौ गेंद पर सात रन बनाए नाबाद, तो वहीं शहबाज अहमद ने तीन गेंद पर पांच रन बनाए और विकेट के मामले में हरप्रीत बरार ने दो चटकाई, तो नैथन एलिस और अर्शदीप सिंह को एक एक सफलता मिलती नजर आई। लियाम लिविंगस्टन की वापसी हुई, लेकिन कुछ फायदा नहीं मिला, ना ही गेंदबाजी ना ही बल्लेबाजी के नजरिए से। अब बात करें पंजाब किंग्स की रन चेज की, एक सौ पचहत्तर रन बनाने थे, उनका होम ग्राउंड था, लेकिन इस होम ग्राउंड में ज्यादा कुछ खास कर नहीं पाए। अथर्वा टेड़े की बात करें तो दो गेंद में चार रन बनाया था, एक चौका मारा ही था, लेकिन सिराज ने उनको पहले ओवर में, जी हां पहले ओवर में दूसरी गेंद पर चलता कर दिया। पहली गेंद पर चौका, दूसरी गेंद पर विकेट एलबीडब्ल्यू के रूप में। तो यहां पर शुरुआत बहुत अच्छी रही आरसीबी के लिए। प्रभ सिमरन सिंह अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे थे, एज अ इंपैक्ट प्लेयर रूप में इनको उतारा गया था। मैथ्यू शॉर्ट थे, मैथ्यू शॉर्ट सात गेंद में आठ रन बना पाए थे, एक छक्का मारा था, लेकिन वानिंदु हसरंगा ने इनका विकेट इनको क्लीन बोल्ड करके चलता कर दिया था और वो भी कहीं ना कहीं तीसरे ओवर की पहली ही गेंद पर चलता कर दिया था। वानिंदु हसरंगा को गेंद थमाई थी तभी विकेट मिल गई थी। इसके बाद आए लियाम लिविंगस्टन, बहुत उम्मीद थी इस खिलाड़ी से लंबे चौके लंबे चौड़े चौके छक्के छक्के मारेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। खास बात आपको बताएं इस खिलाड़ी की कि तेईस मैच की तेईस पारी में पांच सौ उनचास रन, सत्ताईस की एवरेज और एक सौ छाछठ के स्ट्राइक रेट से अड़तीस चौके मारे हैं, तो चालीस छक्के इस खिलाड़ी ने मारे हैं। जब भी फॉर्म में आता है तो बहुत लंबे लंबे छक्के मारता है ढीला हाथ करके। लेकिन यहाँ बात करें लियाम लिविंगस्टन सिर्फ चार गेंद में दो ही रन बना पाए, सिराज ने एलबीडब्ल्यू करके इनको चलता कर दिया। तो वहीं प्रभ सिमरन सिंह ने अच्छी पारी खेली, हरप्रीत सिंह भाटिया के साथ थोड़ी देर मिलकर पार्टनरशिप को बिल्ड किया। तिरालीस रन पर चार विकेट आ चुके थे, भाटिया भी जल्दी आउट हो गए थे। तिरालीस रन पर चौथा विकेट गिरा था उनका। भाटिया ने यहां पर देखा जाए तो सिर्फ नौ गेंद में तेरह रन मारे थे, लेकिन रन आउट करा था, बहुत बेहतरीन वो थ्रो था कहीं ना कहीं सिराज का। तो सिराज अभी तक छाए हुए थे मैदान पर, क्योंकि दो विकेट एज अ गेंदबाज के रूप में, एक विकेट रनआउट के रूप में यहां पर लेते नजर आए। इसके बाद कप्तान सैम करन आए, उम्मीद थी पारी बड़ी खेलेंगे, लेकिन बारह गेंद में सिर्फ दस रन बना पाए। प्रभ सिमरन सिंह ने तीस गेंद में छियालीस रन बनाया था, चार छक्के तीन चौके इनकी इस पारी में थे। एक सौ का स्ट्राइक रेट था, लेकिन विवान पार्नेल ने इनको चलता किया था क्लीन बोल्ड करके। बहुत नुकसान भरी पारी थी, थोड़ा गलत शॉट खेल बैठे थे, सत्तानवे रन पर छह विकेट गिर गया था। अगर विकेट हाथ में होते तो शायद जितेश शर्मा ये मुकाबला जिता देते, जिस अंदाज में जितेश शर्मा बल्लेबाजी कर रहे थे। शाहरुख खान जिन्होंने पिछले मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी करी थी, आज फ्लॉप रहे, पांच गेंद में सात रन बनाया, एक चौके की बदौलत हसरंगा ने इनको चलता किया, स्टंप आउट करा था दिनेश कार्तिक ने। हरप्रीत बरार आए, तेरह गेंद में तेरह रन ही बनाया था हरप्रीत बरार ने यहाँ पर एक चौके की बदौलत। नेथन एलिस आए, नेथन एलिस ने दो गेंद में एक रन बनाया था और सिराज ने जिस अंदाज में चलता किया लास्ट में, फिर सिराज ने लास्ट में हरप्रीत और नेथन दोनों का ही क्लीन बोल्ड करके विकेट लिया। एक कैच छूटा था वहां पर विराट कोहली से बाउंड्री पर, लेकिन कैच ज्यादा भारी नहीं पड़ा क्योंकि सत्ताईस गेंद में इकतालीस रन बनाकर तीन छक्के दो चौकों की बदौलत जितेश शर्मा वापस पवेलियन गए। एक सौ इक्यावन का इस बीच इनका स्ट्राइक रेट था। चार विकेट सिराज ने चटकाई, एक विकेट वियान पार्नेल, दो विकेट वानिंदु हसरंगा, एक विकेट हर्षल पटेल चटकाते नजर आए। तो वही बात करें किस तरीके से इस मुकाबले में यहाँ पर जो पर्पल कैप की लिस्ट की हम अगर तरफ जाते हैं तो पर्पल कैप की लिस्ट में जिस तरीके से यहाँ पर अभी तक रोमांचक मुकाबले हमें देखने को मिले हैं तो वहां पर कहीं ना कहीं सिराज अब नंबर वन पर आ गए हैं। छह मैच में बारह विकेट चटकाई है, पर्पल कैप इनके पास है। ऑरेंज कैप की अगर हम बात करें तो ऑरेंज कैप में फैफ डु प्लेसिस आ गए, छह मैच में तीन सौ तिरालीस रन उन्होंने बनाए। विराट कोहली दूसरे नंबर पर है दो सौ उन्यासी रन के साथ। तो यहां पर पंजाब किंग्स की अगर बात करें खिलाड़ी की तो शिखर धवन है, लेकिन चार मैच में दो सौ तैंतीस रन बनाए थे शिखर धवन ने, एक सौ सोलह की एवरेज से रन बना रहे थे, लेकिन वो मुकाबले दो मिस करते नजर आए, इसलिए पीछे हो गए। अब बात करें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है पॉइंट्स टेबल कि अब दो पॉइंट मिला है, दो पॉइंट मिलने के बाद कहां पर नजर आ रही है यहां पर रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की टीम। तो आरसीबी की टीम पांचवें नंबर पर आ गई है, तीन जीत तीन हार के साथ। नेट रन रेट थोड़ा माइनस में, अगर नेट रन रेट अच्छा होता तो चेन्नई सुपर किंग्स गुजरात जैसे ही पॉइंट्स इनके भी, बस एक मुकाबला ज्यादा खेला, ये डिफरेंस है। पंजाब ये मुकाबला हार गई, लेकिन सातवें नंबर पर है पंजाब किंग्स की टीम। तो इस तरीके से मुकाबला चला, विराट कोहली कप्तानी वापसी करती नजर आए आरसीबी की टीम मुकाबले कुछ हारने के बाद। क्या आप चाहते हैं विराट कोहली पूरे ही सीजन कप्तानी करे तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।